नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, आज के वीडियो का टॉपिक CTET special है। पर्यावरण के मैंने 30 के तीसों सवाल प्रीवियस ईयर का लिया है और आपसे उम्मीद करता हूं कि 30 में से तीसों क्वेश्चन आप जरूर अटेम्प्ट करेंगे। और मैं आपको बता दूं कितने नंबर का क्वेश्चन आता है, 15 नंबर का कंटेंट आता है और 15 की पेडोगॉजी आती है। मित्रों, जो 15 का कंटेंट आता है कक्षा तीसरी, कक्षा चौथा, कक्षा पांचवी का एनसीईआरटी का पूरा का पूरा जो पर्यावरण की किताब आती है, जो आसपास की किताब आती है, उसमें से ही संबंधित होता है। पन, पूरा पंद्रह नंबर वहीं से आता है। पंद्रह नंबर की जो पेडोगॉजी आती है, यह पेडोगॉजी बाल केंद्रित शिक्षा, एनसीएफ 2005, नई शिक्षा नीति 2020 और एक आदर्श शिक्षक के तौर पे आपसे प्रश्न किया जाता है। आकलन आप कैसे करेंगे, त्रुटि आप त्रुटि क्या होती है, आकलन क्या होता है, इस तरीके के कई सवाल आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, यही होता है पेडोगॉजी का। ठीक, तो चलिए पंद्रह का कंटेंट, पंद्रह की पेडोगॉजी शुरुआत करते हैं, देखते हैं आपने कितने क्वेश्चन सही किए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, राजमा चावल और छोले भटूरे किस राज्य के लोगों का सर्वप्रिय भोजन है? मित्रों, राजमा चावल और छोले भटूरे कहाँ पे खाए जाते हैं? क्या छत्तीसगढ़ में, गुजरात में, पंजाब में, उत्तराखंड में? मित्रों, इसका राइट आंसर क्या है? आप सभी लोग कमेंट में जवाब दीजिएगा। ऑफलाइन चल रहा है शायद, शायद क्या ऑफलाइन ही जाएगा आपके पास। तो इसका राइट आंसर होगा मित्रों पंजाब। क्या होगा? पंजाब। छोला भटूरा कहाँ का है भैया? पंजाब का। ठीक है, तो चलिए दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। 26 जनवरी 2001 को भुज में भूकंप के झटके लगे थे। भुज किस राज्य में स्थित है? मित्रों, यहाँ ऑनलाइन वाला पेपर है, ठीक है, आपको मतलब 2021 में जितने ऑनलाइन पेपर हुए थे, 2021 से ऑनलाइन पेपर हो रहा है, इससे पहले ऑफलाइन होता था। ये सभी ऑनलाइन वाले ही प्रश्न आपके सामने दिए गए हैं। तो 26 जनवरी 2001 को भुज में भूकंप के झटके लगे थे। भुज किस राज्य में है? निश्चित तौर पर आप सभी लोगों को पता होगा कि 26 जनवरी 2001 को जो भूकंप आया था भुज में, वह कहाँ है? गुजरात में है। कहाँ है? गुजरात में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नीचे दिए गए किस राज्य के गांवों में अधिकांश घर मजबूत बांस के खंभों पर धरती से तीन से साढ़े तीन मीटर ऊंचे बने पाए जाते हैं? इन घरों की छतें ढालू तथा फर्श और दीवारें लकड़ी की बनी होती है। मित्रों, असम एक ऐसा राज्य है जहां पर बाढ़ आता है और यहां पर जो है घर जो है बांस के खंभों पर इस तरीके से बनाए गए होते हैं। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे बांस के खंभों पर घर बनाए गए होते हैं। ठीक है, यहाँ पे बांस के खंभे होते हैं। अब जो यहाँ पे घर होते हैं, क्योंकि यहाँ पे अधिकांश वर्षा होती है, तो इसी तरीके से सेप होता है घर का और घर जो है बनाए जाते हैं। कभी-कभी आपसे क्वेश्चन पूछता है कितने ऊंचे खंभे पर बनाए जाते हैं, कितने ऊंचे बांस के खंभे लगाए जाते हैं, तो 10 से 12 फीट होता है, एनसीईआरटी में गिवन है, ध्यान रखिएगा, ऐसे भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, 10 से 12 फीट। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन और कानपुर रेलवे स्टेशन के बीच की दूरी 432 किलोमीटर है।
कोई ट्रेन 16 दिसंबर 2021 को 21:45 बजे कानपुर के कानपुर से प्रस्थान करती है और नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर 17 दिसंबर को 5:45 बजे सुबह पहुंच जाती है। ट्रेन की औसत चाल क्या होगी? मित्रों एक क्वेश्चन निश्चित तौर पे यहाँ से पूछा जाता है, 100% यहाँ से पूछा जाता है। तो मित्रों ध्यान रखिएगा, क्या ध्यान रखना है, चाल बराबर होता है क्या, दूरी बटे समय। जब भी आए चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। ठीक है, दूरी तो आपको पता है 432 किलोमीटर, दूरी आपको पता है 432 किलोमीटर। समय आपको निकालना है। 16 दिसंबर को रात 21:45 पे चलता है, मतलब बारह नौ इक्कीस, मतलब 9:45 से चलता है। ठीक है, 9:45 से चलता है। आपको 9:45 से रात को 16 दिसंबर से 17 दिसंबर की सुबह 5:45 तक आना है। 9:45 से, ठीक है, 9:45 से गिनती गिनी है, 9:45 से कहाँ आएंगे, 10:45 पे आएंगे। 10:45 पे जब आएंगे क्या हो जाएगा, एक घंटा आ जाएगा। अब हमारे साथ अंगुली पर गिन लीजिए, 10:45, 11:45, 12:45, 13:45, मतलब 10:45, 11:45, 12:45, 13 नहीं, 1:45, 2:45, 3:45, 4:45, 5:45। भैया हमने गिन लिया अपनी उंगली पर, 8 घंटा पूरा हो गया। ठीक है, अब 8 से भाग दे दीजिए, समय आ गया 8 घंटा और दूरी आ गया 432 किलोमीटर। भाग दे दीजिए, आठ पंचे चालीस बचा तीन, आठ चौका बत्तीस, आ गया चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। कितना आ गया, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा आ गया, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन उत्तर किस में है भैया, उत्तर तो मीटर प्रति सेकंड में दिया गया है। अब कुछ लोग घबरा करके यही सही मार देंगे जो कि गलत हो जाएगा। अब इसको बदलना है मीटर प्रति सेकंड में। जब किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदला जाता है तो पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करते हैं। किससे, पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करते हैं। ठीक है, देखिए पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करते हैं, अट्ठारह तीन चौवन, तीन पचे पंद्रह, पंद्रह मीटर प्रति सेकंड। ए डी वाला सही हो जाएगा। ठीक है, अब किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड बदलने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करते हैं, लेकिन अगर मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना पड़े तो अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करते हैं। अब कुछ लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, भैया हमको नहीं आता है। ध्यान रखिए, जब किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड बदलते हैं, किलोमीटर को मीटर, किलोमीटर को मीटर में अर्थात बड़े को छोटके में लाते हैं, बड़े को छोटे में लाते हैं तो छोटा वाला ऊपर रखते हैं। पाँच बटे अट्ठारह में छोटा कौन है, पाँच है। जब किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में लाएंगे, बड़े वाले को छोटे में लाएंगे तो छोटे वाला ऊपर रख देंगे। ठीक है, और जब छोटे को मीटर प्रति सेकंड को बड़े में लेकर के आएंगे किलोमीटर प्रति घंटा में, तो बड़ा वाला ऊपर रख देंगे, अठारह बटे पाँच ऊपर रख देंगे। कोई समस्या कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए आपको। निश्चित तौर पे पंद्रह मीटर पर सेकंड इसका उत्तर आएगा, कुछ जरूरी आपको बताना नहीं है। ठीक, कक्षा पाँच के पर्यावरण अध्ययन में एनसीईआरटी की पाठ्यपुस्तक में छपे गोलकुंडा के किले से मानचित्र में पैमाना इस प्रकार दिया गया है। पैमाना एक सेंटीमीटर बराबर दिया गया है, कितना, एक सेंटीमीटर बराबर 110 मीटर दिया गया है, है ना।
आपको इस मानचित्र पर फतेह दरवाजा और पतन चेरू दरवाजे के बीच की मापी गई दूरी पंद्रह दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। ठीक है, देखिए भैया क्या करना है, पंद्रह दशमलव एक सेंटीमीटर एक सौ दस, एक सेंटीमीटर कितना है, एक सौ दस मीटर है, और पूरी दूरी, दूरी कितनी है, पंद्रह दशमलव पाँच सेंटीमीटर। पूरा गुणा कर लेंगे, गुणा कर लीजिएगा पंद्रह दशमलव पाँच गुणे एक सौ दस, जब आप करेंगे तो आएगा कितना आएगा, सत्रह सौ पाँच। कितना आएगा, सत्रह सौ पाँच मीटर आएगा। किसमें आएगा ये, मीटर में आएगा ना। और जब मीटर को हम किलोमीटर में बदलते हैं, मीटर को जब हम किलोमीटर में बदलते हैं तो एक हज़ार से भाग देते हैं। तो सत्रह सौ पाँच में जब आप एक हज़ार से भाग देंगे तो नीचे जब सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, मतलब सौ, एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख से भाग देते हैं तो जितना जीरो रहता है दशमलव इतना अंक इधर आ जाता है, इतना अंक बाएं तरफ घट जाता है। जैसे सत्रह सौ पाँच में कोई दशमलव नहीं, समझिए दशमलव यहाँ पे लगा है और इसमें तीन जीरो है तो तीन जी, तीन दशमलव यहाँ पे चला आएगा, एक दशमलव सात जीरो पाँच हो जाएगा। ठीक है, और यहीं पर अगर सत्रह सौ पाँच बटे सौ किया होता, सौ से भाग देना होता तो दशमलव पाँच के इधर है। मान लीजिए अगर दशमलव यहाँ नहीं दिया है तो मतलब दशमलव यहाँ है, दो अंक इधर आ जाता है तो हो जाता है सत्रह दशमलव जीरो पाँच। ठीक है, लेकिन इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्रह दशमलव पाँच, एक दशमलव सात जीरो पाँच। मुख्तारपुर पोचमपल्ली जिला का एक गांव है। इस जिले के ज़्यादातर परिवार बुनकर हैं और उनके द्वारा बुने गए कपड़ों को पोचमपल्ली कहते हैं। यह जिला किस राज्य का भाग है? मित्रों, पोचमपल्ली गांव, मुख्तारपुर गांव, यह जो है एनसीईआरटी में गिवन है कि यह जो है आंध्र प्रदेश में स्थित है। लेकिन वर्तमान में आप सभी लोग जानते हैं दो जून 2014 को आंध्र प्रदेश और उत्तराखंड को, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को अलग-अलग कर दिया गया और जो पोचमपल्ली गांव है मित्रों, यह जो है तेलंगाना में चला गया। ठीक है, इसका राइट आंसर आप तेलंगाना लगाइएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं मित्रों, आगे बात करते हैं नीचे दिए गए किस शहर में केवल एक प्रकार के खजूर ही खजूर दिखाई देते हैं। ठीक है, किस शहर में एक प्रकार के खजूर ही खजूर दिखाई देते हैं, बताइए कहाँ पे खजूर दिखाई देते हैं। एक मिनट में इसे क्या कर देता हूँ, है ना, किसी का फ़ोन वगैरह आ जाएगा तो फिर समस्या होती है, इसे हम कर देते हैं। कहाँ गया फ्लाइट मोड, कहाँ गया, एक मिनट यार, फ्लाइट मोड कहाँ है, ये कहाँ पे है फ्लाइट मोड भैया, हाँ हाँ यहाँ, ठीक, फ्लाइट मोड लगा दिए, किसी का फ़ोन नहीं आएगा। नीचे दिए गए किसी एक शहर में केवल एक प्रकार के खजूर के ही वृक्ष दिखाई देते हैं। मित्रों आप सभी लोग एनसीईआरटी में गिवन है अबू धाबी। अबू धाबी में क्या दिखाई देता है, केवल केवल और केवल खजूर दिखाई देता है। ठीक है, इसका राइट आंसर अबू धाबी है। एनसीईआरटी का एक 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 पॉइंट एनसीईआरटी से है। ठीक, भोपाल गांधीनगर के ठीक पूरब में है। आप सभी लोग जानते हैं ऊपर की तरफ उत्तर होता है, नीचे दक्षिण होता है, इधर पूर्व होता है, इधर पश्चिम होता है।
भोपाल गांधीनगर के, अगर यहाँ पे गांधीनगर है तो भोपाल यहाँ पे है, ठीक है, बी एच यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पर जी एन लिख देता हूँ, ठीक है। गांधीनगर के ठीक पूरब में भोपाल है। बेंगलुरु भोपाल के ठीक दक्षिण में है, बेंगलुरु यहाँ पे है, यहाँ पे बेंगलुरु है, भोपाल के ठीक दक्षिण में बेंगलुरु है। क्या है? बेंगलुरु, बी एन जी लिख देता हूँ, ठीक। तो आपसे पूछा गया है बेंगलुरु के सापेक्ष, जिसके सापेक्ष कहेगा उसी के सापेक्ष, बेंगलुरु के सापेक्ष गांधीनगर किस दिशा में है बताइए। ई कौन सी दिशा है, मतलब ई कौन सी दिशा है बताइए, उत्तर और पश्चिम। क्या है? उत्तर और पश्चिम, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ऐसे सवाल बहुत पूछे गए हैं। उनहत्तरवां सवाल देखिए, पीतल या ब्रॉश विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही चुनना है आपको। पीतल क्या है मित्रों, आप सभी लोग जानते हैं जो पीतल है ना, वह कॉपर और जस्ता, ठीक है, कॉपर और जिंक, ठीक है, कॉपर और जिंक को जस्ता बोलते हैं। कॉपर और जिंक का क्या है? मिश्र धातु है। ये बहुत फॉर्मल क्वेश्चन है, बहुत बार कंपटीशन की परीक्षा में आया है, आप सभी लोग इसे जानते हैं, ठीक। आगे पूछते हैं, हमारे देश में एक ऐसा राज्य है जहाँ के लोग नारियल और टैपियोका को अपने घर के आँगन में लगाते हैं। मित्रों, जहाँ पर एनसीईआरटी में गिवन है और ये आउट क्वेश्चन मान के चलिएगा, जहाँ भी टैपियोका वृक्ष आ जाए, जहाँ भी नारियल आ जाए, नारियल को देख करके आपको गोवा सही नहीं लगाना है, ठीक है। आपको नारियल की अगर बात होगी तो एनसीईआरटी में केरल दिया गया है नारियल के बारे में। ज़्यादातर नारियल के बारे में चर्चा केरल के परिप्रेक्ष्य में हुई है। और टैपियोका अगर आ जाए तो 100% टैपियोका का पेड़ जो है वह केरल में ही लगाया जाता है, ठीक है भैया, केरल में। अगला क्वेश्चन देखिए, चांगपा आदिवासी। मित्रों, चांगपा आदिवासी से निश्चित तौर पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो चांगपा आदिवासी लोग जो पर्वतों पर रहते हैं, ये बड़े तिकोनी आकृति के टेंटों का उपयोग कर, उपयोग रहने के लिए करते हैं, उन्हें अत्यधिक ठंड से बचाते हैं। इन टेंटों का जो डिजाइन है मित्रों, चांगपा जनजाति जो है लद्दाख के, लद्दाख में भी पाया जाता है और तिब्बत में भी पाया जाता है, ठीक है। निश्चित तौर पर आप अगर एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो चांगपा जन, जनजाति के बारे में दिया गया है, ठीक है। ये लोग जो है आदिवासी होते हैं और क्या करते हैं, ये तीन हजार वर्ष पहले इनका जो है उत्पत्ति मानी जाती है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए चांगपा जनजाति जो वहाँ पे रहते हैं कितने वर्षों से रहते हैं, कब से अस्तित्व इनका माना जाता है, तीन बार, तीन हज़ार वर्ष पहले, तीन हज़ार वर्ष पहले, ध्यान रखिएगा तीन वर्ष नहीं तीन हज़ार वर्ष। और ये जो टेंटों का उपयोग करते हैं, इन जिन टेंटों के डिजाइन करते हैं, इन टेंटों को ये अपनी भाषा में रेबो बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेबो। और ये जो टेंटों का डिजाइन है एक हज़ार वर्ष पुराना है, ठीक है, ये एनसीईआरटी में गिवन है, आप ध्यान रखिएगा, एक हज़ार वर्ष पुराना है, ठीक है। चलिए बहत्तरवां क्वेश्चन, हमारे देश में राज्यों की संख्या मित्रों अट्ठाईस है और आठ केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी की संख्या आठ है और अट्ठाईस स्टेट है।
तिहत्तरवां क्वेश्चन देखिए, नीचे दिए गए उन तीन राज्यों का एक समूह चुनिए जो सभी राज्य बंगाल की खाड़ी में है। मित्रों बंगाल की खाड़ी कहाँ पे है, आप लोग मैप देखिएगा, निश्चित तौर पे हमें पता है इस तरीके से भारत का नक्शा होता है, ठीक है, इस तरीके से भारत का नक्शा होता है, कहीं ऐसे ऐसे है रफली ये मैंने यहाँ पे जो है बंगाल की खाड़ी है, यहाँ पे बंगाल की खाड़ी है, और बंगाल की खाड़ी से मित्रों उड़ीसा लगता है, उड़ीसा यहाँ पे है, आंध्र प्रदेश यहाँ पे है और तमिलनाडु यहाँ पे है। ये तीनों जो है बंगाल की खाड़ी से लगते हैं। पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा। और भी देख लीजिए, यहाँ पे देखिए पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल तो लगता ही है बंगाल की खाड़ी से, तमिलनाडु भी लगता है, लेकिन केरल जो है नीचे की साइड, यहाँ पे केरल है, यहाँ पे केरल है, तो केरल हिंद महासागर से लगता है। महाराष्ट्र यहाँ पे है, यह अरब सागर से लगता है। केरल गलत हो गया, ठीक है, तो कौन सा सही हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, कोई दिक्कत आपको नहीं है। चौहत्तरवां क्वेश्चन देख लीजिए भैया, चेराओ कहाँ का नृत्य है? यह जो है एनसीईआरटी का फेवरेट क्वेश्चन है और CTET का क्वेश्चन माना जाता है, CTET का फेवरेट है। चेराओ नृत्य जो है मिजोरम का है और मिजोरम में इसे जो है बांस नृत्य भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? बांस नृत्य भी बोला जाता है, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारे देश में एक ऐसा क्षेत्र है जो ऊंचा, सूखा और समतल है, ठंडे रेगिस्तान। जहाँ भी मित्रों ठंडे रेगिस्तान की बात आएगी आप तुरंत लेह और लद्दाख सही कर दीजिए। कौन सा? लेह और लद्दाख आपको सही कर देना है, ठीक है, कोई आपको समस्या नहीं लेनी है, लेह लद्दाख आप सही कर दीजिएगा, ठीक है। छिहत्तरवां क्वेश्चन देख लीजिए, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति कैसी है? मित्रों जहां भी देखिए 75 क्वेश्चन जो आपके होते हैं ना, ये पूरे के पूरे कंटेंट से आए हैं, अर्थात पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी की एनसीईआरटी से। एनसीईआरटी तो पहली दूसरी में है ही नहीं, पर्यावरण, पर्यावरण नहीं है पहली दूसरी में, तीसरी, चौथी, पांचवी में एनसीईआरटी पर्यावरण है। इसे हम आसपास नाम की किताब चलती है, उसी किताब को आपको पढ़ना है। नहीं पढ़ पाते हैं तो कोशिश करिए, है ना। बाकी आप अगर टेलीग्राम चैनल हमारा नहीं ज्वाइन किए हैं तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। जितना भी CTET से संबंधित मटेरियल हो सकता है, जो मुझसे हो सकता है, मैं देने का प्रयास करूंगा, बिल्कुल फ्री आपका। Nishant ज्ञान आप सर्च करिएगा, 2.2 के सब्सक्राइबर हैं, 2200 सब्सक्राइबर महज उस पर है, है ना। एक ग्रुप भी है, डीएलएड का ग्रुप भी है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, है ना, आप वहां से ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक। उसमें मैं एनसीईआरटी का कंटेंट भी दे दूंगा, जो मैं शॉर्ट नोट्स बनाता हूँ <coughs> सॉरी, उपलब्ध करवा दूंगा, ठीक है। और देखिए एनसीईआरटी जो प्राथमिक स्तर पे पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति होती है मित्रों, वह जो है एकीकृत होती है, ठीक है। प्राथमिक स्तर पे पर्यावरण में विज्ञान भी पढ़ाया जाता है, ठीक है, सामाजिक विज्ञान भी पढ़ाया जाता है, है ना, और पर्यावरण तो पढ़ाया ही पढ़ाया जाता है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि प्राथमिक स्तर पे पर्यावरण में कौन-कौन सा सब्जेक्ट होता है, विज्ञान होता है, सामाजिक विज्ञान होता है, पर्यावरण होता है, ठीक, एकीकृत होता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन क्या है, दिखाई दे रहा होगा आपको। दिए गए कथनों में से कौन सा EVS सीखने के राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 की सिफारिश करता है? मित्रों आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, जितने भी I N C F से आए, न्यू एजुकेशन पॉलिसी से आए, बच्चे को हमेशा चाइल्ड सेंट्रल मतलब बाल केंद्रित शिक्षा को आपको महत्व देना है, आपको रटने को हतोत्साहित करना है, आपको एक आदर्श शिक्षक के तौर पे अपने आप को रख, रखना है। जहाँ भी शिक्षक की सहूलियत की बात आए उसे काट दीजिएगा, जहाँ पे बच्चे की सहूलियत की बात आए, जहाँ पे बच्चे को प्रोत्साहित करने की बात आए, उसे आपको सही करना है, ठीक है। पहला है कि सीखने के लिए स्कूल, घर और समुदाय के बीच सुनिश्चित सीमाएं होनी चाहिए। मित्रों जहां भी आपको सुनिश्चित सीमाओं की बात आती है वह निगेटिव होता है, मतलब गलत होता है। कभी भी बच्चों को सिखाने के लिए उनकी सीमाएं हम निर्धारित नहीं करेंगे, ठीक है, पहला गलत हो गया। रट कर सीखने को हतोत्साहित करेंगे, अर्थात रट कर बच्चों को नहीं सिखाएंगे, सही है। किताबी शिक्षा से प्रस्थान करेंगे, निश्चित तौर पे हम बच्चों को किताब से नहीं सिखाएंगे, उन्हें जो है पर्यावरण के साथ सामंजस्य करने का मौका देंगे। तीसरा है स्कूल में बच्चों के जीवन को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ना है। एनसीएफ का बहुत महत्वपूर्ण कथन है कि बच्चों को बाहरी जीवन से भी जोड़ना है, तो बी सी डी सही हो जाएगा, ठीक है, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला गलत है। देख लीजिए भैया, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? विशेष रूप से प्राकृतिक, प्राकृतिक पर्यावरण के संबंध में बच्चे की जिज्ञासा और रचनात्मकता का पोषण करना, जी बिल्कुल हमें पोषण करना है। और बी वाला देख लीजिए, पर्यावरण के मुद्दे के बारे में जागरूकता करनी, जी बिल्कुल हमें जागरूक बनाना है बच्चों को। अगला है बच्चों को खोजपूर्ण और व्यवहारिक गतिविधियों में शामिल करना, जी बिल्कुल हमें ऐसा करना है, है ना। चौथा है कि बच्चों को ज्ञान की एक निश्चित, जहाँ भी निश्चित आ जाए, जहाँ भी केवल आ जाए, जहाँ भी सीमाएं आ जाए, वो निगेटिव होता है। ए बी सी सही है, कौन सा सही है? ए बी सी, ठीक है। देख लीजिए भाई, आपके सामने है, आप अपने दिमाग से सोचिए कौन सा सही है कौन सा गलत है। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण शास्त्र के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? यह बाल केंद्रित है, निश्चित तौर पे जहां भी यह आ जाए बाल केंद्रित, तहाँ पे भगवान का नाम लेकर के सही लगाइएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यह किताबी है, बिल्कुल गलत है, इसमें प्रशिक्षण के रूप में शामिल है, शिक्षक शामिल, बिल्कुल गलत है, ठीक है, बिल्कुल गलत है। जहाँ भी बाल केंद्रित आपको आ जाए वह सही होता है, ठीक। प्राथमिक स्तर पर EVS को सीखने सिखाने की प्रक्रिया शिक्षकों के लिए चुनौतीपूर्ण है। बच्चों के लिए रचनात्मक और पहल करने के लिए, बच्चों को रटकर सिखाने के लिए बिल्कुल निगेटिव है। अवधारणाओं को वर्णन, डिस्क्रिप्शन, डिस्क्राइब आपको बच्चों को नहीं करना है। और क्या दिया गया है, EVS पाठ्यपुस्तकों को सीखने के लिए एकमात्र संसाधन, कभी भी पाठ्यपुस्तक एकमात्र संसाधन के रूप में नहीं हो सकता है। तो कौन सा सही हो जाएगा कि भा भैया प्राथमिक स्तर पर EVS को सीखने सिखाने की प्रक्रिया में बच्चों के लिए रचनात्मक और पहल करने के लिए जरूरी है, ठीक है, तो ए वाला सही हो जाएगा।
अगला है निम्नलिखित में से कौन EVS सीखने की अधिकतम सुविधा प्रदान करता है? मित्रों, जब भी प्राथमिक स्तर पे EVS सीखने की अधिकतम सुविधा प्रदान किया जाए, बात आ जाए, तो वहाँ पर ध्यान रखिएगा कहानी और आख्यान को आपको वरीयता देनी है। निश्चित तौर पे कहानी को आपको संदर्भित पुस्तकें, आपको पुस्तक पढ़ाना ही नहीं बच्चों को, पाठ्य पुस्तक परीक्षा कभी लेनी ही नहीं है। और कभी भी विवरण आ जाए, डिस्क्रिप्शन आ जाए, तो कभी आपको बच्चों को, प्राथमिक स्तर के बच्चों को विवरण आप देंगे भी बिल्कुल गलत है, ठीक है। कहानी के माध्यम से आप बच्चों को सिखाइए। बयासीवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम का विषय है? मित्रों, आप सभी लोग जानते हैं प्राथमिक स्तर में पर्यावरण के जो है छह थीम बताए गए हैं। उन छह थीमों का नाम आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा अगर आपको पता है। निश्चित तौर पे मैंने जब वीडियो बनाया है निश्चित तौर पे मैं बताया हूँ, ठीक है। परिवार और दोस्त इसका राइट आंसर हो जाएगा। परिवार और दोस्त होता है, फैमिली एंड फ्रेंड्स होता है, उसके बाद फूड होता है, उसके बाद शेल्टर होता है मतलब आवास होता है, उसके बाद ट्रेवल होता है, ठीक है, उसके बाद क्या होता है, फैमिली एंड फूड, फूड भी होता है, ठीक है, उसके बाद चीज़ें जो हम बनाते हैं और करते हैं, ये छह थीमें होती हैं, निश्चित तौर पे आप जानते होंगे, ठीक है। चलिए अगला देख लीजिए कि EVS सीखने में क्रियाकलापों को करके सीखने का अनुभव प्रदान करने के लिए आयोजित किया जाता है। मित्रों, क्रियाकलाप जो करके सीखने के लिए किया जाता है वो क्या होता है? जोड़ तोड़ कौशल विकसित करना, साइकोमीटर कौशल विकसित करना करके सीखने के लिए, याद रखने की क्षमता विकसित करने के लिए। ये जहाँ भी याद रखने स्मृत करने की आ जाए, ठीक है, जहाँ भी ये आ जाए इसे आप गलत काट दीजिएगा, ठीक है। और EVS सीखने में क्रियाकलाप, जो क्रियाकलाप बच्चों को करके सीखने के लिए आप करते हैं वह क्या, मतलब किस लिए आप आयोजित करते हैं, क्या क्या आप करते हैं, मतलब क्रियाकलाप में क्या क्या आप करते हैं। साइकोमीटर कौशल विकसित करने के लिए जी बिल्कुल ऐसा करते हैं, ठीक है। अगला है जोड़ तोड़ कौशल विकसित करने के जी बिल्कुल ऐसे के लिए करते हैं। करके सीखने के लिए भाई क्रियाकलाप तो करके सीखने के लिए करते हैं ना, ए बी सी सही हो जाएगा, ए वाला सही हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला देख लीजिए। अगला है बच्चों को EVS की सार्थक सीख दी जा सकती है यदि गतिविधियां आयोजित की जाती हैं, गतिविधियों के बाद चर्चा आयोजित की जाती है, शिक्षक द्वारा बच्चों के स्थानिक संदर्भों के अनुसार गतिविधियां संचालित की जाती हैं और बच्चों द्वारा डिजाइन किए गए समूह कार्यों को शिक्षक द्वारा बढ़ावा दिया जाता है। मित्रों जहां भी, मित्रों यहाँ पे जो है जो आयोग ने सही उत्तर माना है वह माना है मित्रों बी सी डी, ठीक है, बी वाले को सही माना है, लेकिन मैं कहता हूँ कि ये चारों ऑप्शन सही है, ठीक है। गतिविधियाँ नहीं आयोजित की जाएंगी तो चर्चा कैसे होगी भाई, तो आप इसे गलत कैसे काट सकते हो। गतिविधियां आयोजित की जानी चाहिए निश्चित तौर पे बच्चों को EVS सिखाने के लिए गतिविधियां तो आपको आयोजित करनी करनी है, बिना गतिविधियां आयोजित कर रहे आप चर्चा कैसे करोगे बताइए, बताइए, है ना। तो ए वाला इन्होंने गलत माना है, लेकिन मेरे अनुसार ए बी सी डी मतलब तीनों सही है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला है पौधे विषय के मुद्दे के मतलब पौधा एक विषय है, बच्चों के लिए सार्थक क्या हो सकता है। बच्चों को थीम आधारित वर्कशीट दे दीजिए भाई, जब भी बच्चों को वर्कशीट दे, पाठ्य पुस्तक दे, सब निगेटिव होता है।
क्षेत्र भ्रमण मुद्दों के इर्द गिर्द आयोजित किए जाते हैं, शिक्षकों द्वारा प्रदर्शन दिए जाते हैं, बिल्कुल गलत है। आमंत्रित व्याख्यानों के सामूहिक आयोजन किया जाता है, बिल्कुल गलत है। मित्रों मैं आपको बता दूं, EVS में कहीं भी क्षेत्र भ्रमण की बात आ जाए, फील्ड ट्रिप की बात आ जाए, आंख बंद करके उसे सही लगा दीजिएगा, ठीक है, आंख बंद करके उसे सही लगा दीजिएगा, फील्ड ट्रिप की बात जहाँ पे आए। EVS पाठ्यपुस्तकों के अलावा निम्नलिखित में से कौन EVS सीखने के लिए अधिकतम उपयोगी संसाधन है? बताइए। पाठ्यपुस्तक तो हमें EVS सिखाता सिखाता है, बताइए क्या समाचार पत्र से हम EVS सीख सकते हैं, पर्यावरण के प्रति जागरूक हो सकते हैं? जी बिल्कुल हो सकते हैं। पर्यावरण के प्रति हम EVS से ए, ए, मतलब हम जागरूक हो सकते हैं समाचार पत्रों के माध्यम से, ठीक है, हो सकते हैं नहीं हो सकते। कोई बड़ा मतलब कि कोई भी व्यक्ति पेड़ पौधा लगाता है तो वह समाज में आ, मतलब एक संदेश देता है समाचार पत्रों के माध्यम से, जिसे देख करके आप भी मोटिवेट होते हैं। जैसे कि हमारा अभी 16 नवंबर को बर्थडे था, तो मैंने अपने बर्थडे पर क्या किया, मैंने अपने बर्थडे पर वृक्षारोपण किया, पर्यावरण के प्रति एक संवेदना व्यक्त की, पर्यावरण के प्रति एक जागरूकता फैलाने के लिए मित्रों मैंने आ, उसे जो है सोशल मीडिया पर पोस्ट भी किया। या अगर मेरे पास उस लेवल का मैं सक्सेस आदमी होता है ना, अभी तो लल्लू ही हूँ, जब उस लेवल का सक्सेस आदमी होता तो उसका जो है अखबार में भी फोटो आता कि भाई इन्होंने जो है अपने बर्थडे पर लोगों से हट करके वृक्षारोपण का कार्य किया, इसे समाज में एक अलग संदेश जाता। तो समाचार पत्रों के माध्यम से भी बच्चा सीखता है पर्यावरण के प्रति जागरूक होना। सर्वेक्षण, मित्रों सर्वे के माध्यम से भी बच्चा सीखता है। ट्विटर, ट्विटर के माध्यम से पर्यावरण के प्रति जागरूकता नहीं होती है, ठीक है। और समुदाय के सदस्य, जी बिल्कुल समुदाय के सदस्य भी इसे करते हैं। तो A B D, A B और डी कहाँ कहाँ है भैया, डी वाला है, ए बी डी, ठीक। सतासीवां क्वेश्चन ये भोजन थीम से संबंधित सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दों को प्रभावी ढंग से सीखा जा सकता है। समुदाय के सदस्यों के माध्यम से भोजन के मा, मामले में आप जागरूक कैसे हो सकते हैं? समुदाय के सदस्यों के माध्यम से जी बिल्कुल जागरूक हो सकते हैं। सर्वेक्षण के माध्यम से जहां भी सर्वेक्षण आए जी बिल्कुल जागरूक हो सकते हैं। क्षेत्र भ्रमण के माध्यम से जी बिल्कुल जागरूक हो सकते हैं। नारे बच्चों के द्वारा तैयार किए जाए, बिल्कुल गलत है भाई। हम काहे, अगर बच्चा नारा नहीं तैयार करेगा तो भोजन के प्रति जागरूक नहीं हो सकता है क्या? ए बी सी दोनों मतलब तीनों सही है, लेकिन डी गलत है। अगला देख लीजिए कि EVS सीखने के लिए समूह कार्यों को बढ़ावा दिया जाता है, सबसे उपयुक्त कारण कौन सा है? वे सहपाठी अधिगम को बढ़ावा देते हैं, जी बिल्कुल सहपाठी अधिगम को बढ़ावा देते हैं, तभी जाकर के हम समूह कार्य को बढ़ावा देते हैं। वे बच्चों के बीच सामाजिक संपर्क में सुधार करते हैं, जी बिल्कुल ऐसा करते हैं। बच्चों के बीच सहयोग को बढ़ावा देते हैं, बिल्कुल करते हैं। वे EVS सीखने के लिए एकमात्र प्रभावी रणनीति, जहां पर एकमात्र की बात आ जाए वो गलत होता है। क्या सीखने के लिए समूह कार्यों को बढ़ावा दिया जाता है, यह ही यही एकमात्र मतलब कि रणनीति है EVS सिखाने के लिए, और कोई रणनीति नहीं है? और भी रणनीति है भाई। जहां भी एकमात्र की बात आ जाए, केवल की बात आ जाए, बिल्कुल गलत है, ठीक है। यह अहम मतलब जहां भी केवल की बात आती है यह अहम वाली बात हो जाएगी, अहंकार वाली, है ना, अहंकार वाली बात हो जाएगी, और अहंकार हमेशा गलत होता है। अगर आपको लगता है कि आप बेहतरीन हैं, आप ही बेहतरीन हैं, तो ये गलत है। आप बेहतरीन हैं ये सही है, लेकिन आप ही बेहतरीन हैं ये गलत है, ठीक है, क्योंकि धरती वीरों से खाली नहीं है।
अगली बात करते हैं नवासी, आकलन में स्व आकलन क्या होता है। मित्रों आकलन में तीन तरीके का आकलन होता है, ठीक है। एक होता है सीखने के लिए आकलन, एक होता है सीखने का आकलन, एक होता है सीखने के रूप में आकलन, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं मित्रों, आकलन को मुख्यतः दो प्रकार, दो में विभाजित किया गया। एक है, एक है रचनात्मक आकलन। क्या है रचनात्मक, आप देख लीजिएगा, ठीक है, मैं इसे लिख नहीं पा रहा हूं मोबाइल पर। रचनात्मक आकलन, एक होता है योगात्मक आकलन, ठीक है, योगात्मक आकलन, ठीक। जो रचनात्मक आकलन होता है मित्रों, यह आकलन क्या होता है, टीच मतलब लर्निंग प्रोसेस के दौरान, मतलब जैसे आपकी क्लास चल रही है उस क्लास के दौरान ही जो बच्चों से प्रश्न किया जाता है उसे हम रचनात्मक आकलन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रचनात्मक आकलन उसे बोलते हैं, ठीक है। और इसे जो रचनात्मक आकलन होता है क्लास के दौरान ही बच्चों से प्रश्न किया जाता है, ठीक है, उसे हम रचनात्मक बोलते हैं। और इसे जो है सीखने के लिए आकलन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीखने के लिए आकलन, ठीक है। और इसे जो है वर्तमान के समय में नई शिक्षा नीति में महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है कि बच्चों को हम परीक्षा नहीं लेंगे दस साल बाद, दो साल बाद, चार साल बाद, छह छह महीने बाद। जब भी बच्चों का हम आकलन करेंगे तुरंत के तुरंत डायरेक्ट आकलन टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान ही आप करिए। टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान जब आप बच्चों से कोई प्रश्न पूछ लेते हैं वह होता है रचनात्मक आकलन और इसे बोलते हैं सीखने के लिए आकलन। और जब बच्चे को छमाही छमाही परीक्षा, वार्षिक परीक्षा के माध्यम से बच्चों का आकलन करते हैं तो सीखने का आकलन होता है कि बच्चे ने कितना अब तक सीखा, तो सीखने का आकलन होता है। और जो हम बीच में बीच में करते हैं, बीच बीच में करते हैं, वो सीखने के लिए आकलन होता है, बच्चे ने कितना सीखा डायरेक्ट हमको पता चल जाए, ठीक है। और एक होता है सीखने के रूप में आकलन, अर्थात जब कोई बच्चा जो है स्वयं का आकलन स्वयं करता है, कितना, जैसे आप भी पढ़ते होंगे, आप कुछ चीज़ें पढ़ते हैं तो हाथ हाथ रख करके आंख बंद करके दोबारा रिकॉल करते हैं कि देखे कितना याद हो गया, वो <coughs> वो होता है सीखने के रूप में आकलन, इसे कहते हैं स्वाकलन, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है समझाने में, है ना। चलिए नब्बेवां क्वेश्चन आप देख लीजिए, शिक्षक की डायरी में दर्ज जानकारी का उपयोग शिक्षक द्वारा क्यों किया जाता है? शिक्षण अधिगम की रणनीतियों की समीक्षा और संशोधन करने के लिए पहला ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही हो गया कि शिक्षक डायरी का जो प्रयोग किया जाता है उसमें शिक्षक जो है अपनी जो रणनीतियां हैं, अगर बच्चा बेहतरीन समझ गया है तो वह वह समझेगा कि मैंने जो टीएलएम का प्रयोग किया, मैंने जिस शिक्षण विधि का प्रयोग किया, वह शिक्षण विधि और हमारे टीएलएम काम कर गए, हमारा बच्चा सीख गया। अगर वह सीख नहीं पाया है बेहतरीन तरीके से, है ना, तो वह उसमें समीक्षा करेगा, उसमें संशोधन करने का प्रयास करेगा। और शिक्षक डायरी यही बताती है कि हमने इस दिन इस शिक्षक शिक्षण विधि का प्रयोग करके बच्चों को सिखाया और बच्चा नहीं सीख पाया या सीख पाया, उसकी समीक्षा करना। इसी वजह से शिक्षक को शिक्षक डायरी बनाने के लिए कहा जाता है, ठीक है। आगे भी देख लीजिए काका राम कहानी लिखी हुई है। बच्चे के सीखने के प्रगति, जहां भी बच्चे को प्रगति कार्ड, रिपोर्ट कार्ड बनाने के लिए आ जाए वो बिल्कुल गलत होता है। बच्चे के सीखने के लिए साक्ष्य दर्ज करने के लिए बिल्कुल गलत होता है, ठीक है। साक्ष्य कभी आपको दर्ज नहीं करना है। स्कूल का रिकॉर्ड रखने के लिए बिल्कुल गलत है, है ना। पहला सही हो जाएगा, क्या हो जाएगा?
कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान शिक्षण अधिगम रणनीतियों की समीक्षा और संशोधन करने के लिए, ठीक है। 90 क्वेश्चन हो गए हैं, आपने 90 क्वेश्चनों को बहुत बेहतरीन तरीके से देखा है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपको चाहिए, जैसे कि मैं EVS का कंटेंट और पेडोगॉजी, पेडोगॉजी आज मैं दे दिया हूँ, बिल्कुल छः पेज में पूरी की पूरी पेडोगॉजी दे दिया हूँ, है ना। अगर आपको भी चाहिए तो आप भी उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। जितना मेरे से हो सकता है भाई CTET special करने के लिए मैं करने का प्रयास करूँगा। बाकी हर इच्छा है, बाकी आप बेहतरीन जगह से पढ़ भी रहे होंगे, मुझे पता है कि बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, बहुत सारी किताबें हैं, आप मार्केट से इधर उधर से पढ़ाई कर रहे होंगे। कोई किसी के प्रति पंगु होकर के नहीं रहना चाहिए। ये भी मैं नहीं कहूँगा कि आप हमारे ऊपर पंगु रह करके करिए, क्योंकि ज़िंदगी कहा नहीं जाता है कि ज़िंदगी अपने कंधों पर जी जाती है, दूसरे के कंधों पर तो केवल जनाजे उठते हैं। तो आप दूसरे के कंधों पर या दूसरे के हाथ दूसरे को देख करके आप ना जिए ना, मतलब अपने ऊपर रख करके मेहनत करिए, अपने स्तर से कार्य करिए, क्योंकि आपको आगे बढ़ना है। आपके सफलता असफलता में केवल आप ही का घाटा होगा। जो यूट्यूबर हैं, जो शिक्षक हैं, उनका तो काम चल रहा है। जैसे मैं यूट्यूबर हूँ, मेरा तो काम चल रहा है, आप वीडियो देखेंगे, हमारा अर्निंग फर्निंग होगा, चल रहा है, ठीक है। तो चीज़ें होती हैं जो आप स्वयं करेंगे, स्वयं का फ़ायदा होगा। आप अपनी स्तर से देखिए क्या चीज़ें सही हैं, क्या चीज़ें गलत हैं। जो गलत हैं उसे आप मत लीजिए, जो सही हैं उसे आप लेने का प्रयास करिए। कहाँ से मिल रहा है, कौन दे रहा है, इससे आपको मतलब नहीं होना चाहिए। आपका सीधा सीधा मतलब होना चाहिए कि मुझे सफलता मिलनी चाहिए, कहीं से मिले लेकिन मिले, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।